आज हम बात करते हैं कि लाइन हाजिर होना किसे कहते है और इसका पुलिस कर्मियों पर क्या प्रभाव परता है। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमाने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे भी आपको ऐसी ही रोचक जानकारी मिलती रहे। आपको बता दे कि लाइन हाजर करना पुलिस की एक ऐसी कारेवाही होती है जिसे पुलिस अफसर इंस्पैक्टर रैंक के अधिकारी या उससे छोटी पोस्ट के पुलिस कर्मियों पर करते हैं। ड्यूटी में लापरवाही, अपराधों पर लगाम न लगा पाना या अन्य किसी गंभीर आरोप लगने पर किसी भी पुलिस कर्मी को लाइन हाजर किया जा सकता है। अब बात करते हैं कि आखिर लाइन हाजर होने वाले पुलिस कर्मी के साथ क्या होता है। तो आपको बता दे कि लाइन हाजर किये जाने वाले पुलिस कर्मी को पुलिस लाइन भेज दिया जाता है। यहां उसे रोजाना सुबह शाम लाइन में हाजरी लगानी पड़ती है और परेड में शामिल होना पड़ता है। आमतोर पर रिजर्व पुलिस लाइन इंस्पेक्टर रोजाना सुबह ऐसे पुलिस कर्मियों की ड्यूटी अपने हिसाब से लगाता है। इसके अलावा संबंदित पुलिस कर्मी को किसी प्रकार की छुट्टी भी नहीं दी जाती है और खुद पर लगे आरोपों पर स्पश्टी करण देने के लिए भी कहा जाता है। लाइन हाजर होने वाले पुलिस कर्मी पर प्रभाव की बात करें तो उसकी सेहत पर कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। क्योंकि इस दोरान उसे पहले की तरह ही पूरी सेलरी मिलती है और अन्य भत्तों में भी किसी प्रकार की कटोती नहीं की जाती है। सर्विस रिकॉर्ड की बात करें तो उसमें भी किसी प्रकार की बैड एंट्री नहीं होती है क्योंकि लाइन हाजर करने का पुलिस मैनुवल में कोई अधिकारिक नियम नहीं है। हालाकि अन्य पुलिस कर्मियों की नजर में लाइन हाजर होना बड़ी बेज़दी के रूप में देखा जाता है। हालाकि इस बात का कोई अधिकारिक प्रमान तो नहीं है। इसके बाद इनका काम आसानी से हो जाता है और मंचा ही तैनाती मिल जाती है। हालाकि कभी कभी कुछ पुलिस कर्मियों को उनकी विशेशता के आधार पर भी अधिकारी खुद ही बहाल कर देते हैं। आशा करते हैं कि विडियो में दी गई जानकारी से आप ये समझ गए होंगे कि लाइन हाजिर होने का क्या मतलब है। विडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और विडियो को लाइक जरूर करे।